जाता है जिससे वो बिजनस करते है, बिजनस ब्लास्टरस प्रोग्राम किया जा रहा है और धेरों बचे जो हैं वो अलग-अलग-अलग-अलग-छोटे-छोटे बिजनस करना चालू कर रहे हैं यही business blasters program यही entrepreneurship classes अब colleges के अंदर भी शुरू की जाएंगी और colleges के अंदर भी बच्चों को डिगरी लेने के बाद नौकरी ढूंडने के बजाए अपना business करने के लिए उन्हें तयार किया जाएगा मानसिक तोर पे तयार किया जाएगा और college में पढ़ते पढ़ते भी वो इस दिशा के अंदर अपने छोटे छोटे business ideas को तयार करना शुरू करेंगे उसके लिए उन्हें पूरी सहायता दी जाएगी आज खुशी की बात यह है कि दिल्ली की cabinet ने दिल्ली startup policy पास की है दिल्ली startup policy यह जो हमने बनाई है यह दुनिया भर की जो startup policies है उन सब को इकठा करके उनके जितने भी अच्छे points थे वो सारे अच्छे points इसके अंदर हमने डाले हैं कि अगर दिल्ली के रहने वाले युवा दिल्ली के अंदर कोई business चालू करना चाहते हैं तो उनको दिल्ली सरकार पूरी तरह से मदद करेगी hand holding करेगी उनको पैसे से भी मदद करेगी और पैसे के अलावा भी कई तरह से मदद करेगी पैसे से मदद करने में कई सारे चीज़ें हैं जैसे मान लीजे वो किराय पे को अपने employees को उन तन खाओं के अंदर कुछ portion financial उसकी मदद कर सकती है वो अगर patent के लिए trademark के लिए copyright के लिए apply करता है तो जो उसकी fees लगती है वो वापस कर सकते हैं उसके जो internet charges आते हैं उसके अंदर दिली सरकार मदद कर सकती है दिली के अंदर incubation centers लगाने के लिए fabrication labs लगाने के लिए ऐसे centers जहां पे की बच्चे जाके अपना startup शुरू कर सके हैं उनको incubation center कहते हैं ऐसे center जो लोग स्थापित करेंगे उनको अद तरह तरह से विट्टिय साहयता देंगे बिना guarantee के collateral free loan दिलाने में दिली साहयता मदद करेंगी और एक साल के लिए interest free loan होंगे इस तरह की धेर सारी विट्टिय साहयता दिली सरकार देगी लेकिन इससे ज्यादा बड़ी बात है एक बच्चा एक नौजवान युवा जब अपना नया बिजनस शुरू करना चाहता है तो वो 10% टाइम तो अपने बिजनस पे देता है और 90% टाइम वो इस पे देता है मेरे को GST के लिए apply करना income tax department जाना है यह सरकारी विभाग में जाना है मेरे को यह कानून 90% टाइम वो इन चीजों के अंदर busy रहता है हमने यह तैय किया और यह एक तरह से एक नई तरह की श जैसे उसमें chartered accountants का panel, lawyers का panel, experts का panel उनमें से किसी के भी पास एक startup वाला बंदा जाके और उनकी मदद ले सकता है और वो मदद बिलकुल free होगी माली जीए हमने एक panel बनाया chartered accountants का तो वो startup वाला जो startup शुरू कर रहा है वो उनमें से किसी भी chartered accountant के पास जा सकता है उनसे ले सकता है और वो chartered accountant जो भी मदद देगा वो free होगी इसको दिल्ली सरकार उस chartered accountant को पैसा देगी तो इस तरह से किसी भी legal तरह के वो दिया जा सकता है startup करने वालों को marketing करने में मदद दी जाएगी, social media में मदद दी जाएगी, patent या trademark कैसे file करने उसमें मदद दी जाएगी, G GST कैसे घखबरना उसमें मदद दी जाएगी, investors ढूंडने के लिए मदद की जाएगी, loan लेने के लिए मदद की जाएगी, अलग-अलग सरकारी विभागों से कैसे approval लेनी है, इन सारी चीजों में धेर सारी चीजों में startup करने वाले युवा को दिल्ली सरकार free में professional और अलग समान खरीदती है, सरकार जो procurement करती है, उसमें भी startups के लिए अलग एक सुविधा होगी, उसमें normally जैसे procurement करते हैं, हम कोई समान का तो हम कहते हैं, इतने साल का experience होना चाहिए, इतने साल पुरानी company होनी चाहिए, इन सब चीजों में startup के लिए हम धिलाई कर देंगे, ताकि जो म माल के अंदर कोई compromise नहीं होगा, माल की quality में कोई compromise नहीं होगा, लेकिन उसके अंदर हम उनको मदद करेंगे, तो और जो बच्चे college में पढ़ रहे हैं, दिली सरकार के college में कोई बच्चा पढ़ रहा है, और वो कोई startup करना चाहता है, और पढ़ते पढ़ते उसने उसने product ब जाए, तो उस पढ़ते पढ़ते college के बच्चों को भी एक से दो साल तक की छुटी लेने की इजाज़त दी जाएगी, इसका procedure यह होगा कि एक task force बनाई जा रही है, 20 लोगों के task force, उसमें 20 उसमें एक केवल government officer होगा, उसमें थोड़े से लोग academics के होगे 10% और 85% लोग private industry के लोगों के business के लोगों के यह अगर कोई भी दिल्ली सरकार के startup में policy में register करना चाहता है, वो इस task force को apply करेगा और यह task force जो है, फिर decide करेगी कि हमें इन्हें register करना है की नहीं करना, तो मुझे लगता है कि इस startup policy के बाद एक बहुत बड़े सतर के उपर दिल्ली में startups का boom आए बनाएंगे, बहुत बड़ी-बड़ी company यहां से निकलेगी और खुब तरक्की करेंगे, आज दिली की cabinet ने एक और बहुत एहम फैस्ता लिया, वो यह की दिल्ली में बहुत सारे लोगों को free बिजली मिलती है, इसके लिए दिली सरकार subsidy देती है, बीच बीचे कई लोगों क मेरे पास सुझाव आते हैं, कई लोगों की चिठी आती हैं, कई लोगों से जब मैं मिलता हूं वो कहते हैं, कि सर अच्छी बात है आप हमें free बिजली दे रहे हो, लेकिन हमारे में से कुछ लोग जो हैं, वो सक्षम हैं, हम free बिजली नहीं लेना चाहते हैं, हम आपकी subsidy नह अगर वो कहेगा हाँ चाहिए, तो हम उनको देंगे, अगर वो कहेगा नहीं चाहिए, तो हम उनको नहीं देंगे, तो ये लोगों से पूछने का काम जल्दी शुरू होगा, और एक अक्टूबर से दिली के अंदर उन्हीं लोगों को बिजली की subsidy दी जाएगी, जो लोग बिजली की subsidy मांगेंगे, बहुत बहुत शुक्रिया,